भारते स्टेट बैंक को संकट ग्रसित येस बैंक में 7500 क्रोड रुपए लगाने की मंजूरी मिल गई है देश के सबसे बड़े बैंक SBI ने कल इसकी जानकारी दी थी SBI ने BSI को बताया कि केंद्रिय बोर्ड की कारे कारी समीटी की 11 मार्च को हुई बैटक में 10 रुपए प्रतिशेर की दर से येस बैंक के साथ 125 करोड शेर खरीदने को मंजूरी दे दी गई है अभी इस सोदे को नियामाकिय मंजूरी मिलनी शेश है इस सोदे के बाद येस बैंक में SBI की हिस्सेदारी उसकी कुल भुगता पुझी के 99 परतिशत से उपर नहीं जाएगी RBI ने कहा कि येस बैंक में निवेश के लिए SBI ने इच्छा चाहिर की है SBI इस बैंक के री कंट्रक्शन्स में भी हिस्सा लेगी पुनर गठित येस बैंक के सभी करमचारियों को मुझूदा पे स्केल पर ही सेलजी मिलेगी यह व्यवस्था करमचारियों को अगले एक साल के लिए ही रहेगी पुनर गठित बैंक के authorized capital को बदल कर 5000 करोड रुपे दिया गया है साथ ही दो रुपए प्रती शियर के भाव से 24,000 करोड रुपे के इक्विटी शियर में भी बदलाव किया जाए इसके बाद यह रकम 48,000 करोड रुपे की होगी यह प्रस्ताव लाया गया है नए बैंक में निवेश करने वाले बैंक अपने हिस्सेदारी को 26 विस्दी से कम नहीं करेगा इन्फ्यूजन की तारीक से अगले साल के लिए यह अनिवारिता होगी इन्वेस्टर बैंक पुरर गठित किये जाने नए बैंक के एक्विची में अपनी हिस्सेदारी को तब तक बढ़ा सकता है जब तक कि यह 99 विस्दी नहीं हो जाए इसके लिए प्रतिशियर का भाव 10 रुपे से अधिक नहीं होना चाहिए दो रुपे प्रतिफ फेस वैल्यू और आठ रुपे प्रीमियम प्राइस से अधिक नहीं होना चाहिए पुर्णर गठित बैंक के लिए नए बोर्ड का गठन किया जाएगा इस प्लान में प्रस्ताव है कि पुर्णर गठित बैंक के बोर्ड ओफ डिरेक्टर्स के पास इस बात की अनुमती होगी कि वो परमुक प्रंतबंद किये कर्मियों दुआरा लिये गए फैसलों को सही प्रक्रिया के तहत पलटा जा सके नए बोर्ड में इन्वेस्टर बैंक के दो नोमिनी डिरेक्टर्स होंगे आर बी आई अत्रिक्ट डिरेक्टर्स की भी नियुक्ति कर सकता है यस बैंक के बोर्ड ओफ डिरेक्टर्स पर निर्भर करेगा कि वो नए निवेशकों को चोड़े नई ओफिस और ब्रांच खोल खन्यवाद